मैं पहली बार माइक पे पहुंचा, मेरा नाम बोला, तो मैं जैसे माइक पे गया, मेरी आंखों में पानी आ रहा था और मेरे पैर कांप रहे थे स्टील फैक्ट्री में। और वहाँ पे ऐसा सीन था कि बारह घंटे काम करो, शाम को छः सौ रुपये अपने ले लो। कुछ रिश्तेदारों ने ताने दिए कि क्या करेगा ये आपका लड़का। तो मैं या तो ये समझता हूँ कि या तो जीरो बन जाओ या फिर हीरो बन जाओ, ये बीच वाली कैटेगरी मत रखो। काफ़ी कुछ सीखा हूँ मैं मतलब अपनी बेइज्जतियों से, लेकिन ये है कि हाँ जो करना है वो करना है, हार नहीं माननी बस। सब नू कहें छोरा चिल करे, और हम चिल करें क्योंकि हमारा दिल करे, और जो भी उड़ा रहे अपने बाप का उड़ा रहे, थारा बाप कौन सा हमारे बिल भरे। नमस्कार जी, मेरा नाम है sargun tyagi और मैं उत्तर प्रदेश के बागपत ज़िले का रहने वाला हूँ। तो अपनी कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है, आप सुनिएगा, लगे रहिए। तो हम एक गरीब परिवार से आते हैं, ये नहीं कहते कि बिल्कुल ही गरीब थे, लेकिन हाँ ऐसा था कि कोई अपने शौक़ पूरे नहीं कर सकते थे, बस खाना पीना अपना चल रहा था, ऐसा ही कुछ सीन था। तो हम पढ़ रहे थे गवर्नमेंट कॉलेज में, क्योंकि अपना बजट नहीं था प्राइवेट कॉलेज में पढ़ने का। हम पढ़ते रहे बारहवीं की, बारहवीं के बाद में फिर मन तो था नहीं पढ़ाई का, लेकिन फिर भी बीए कर ली। और बीए करने के बाद फिर मेरे को ऐसा लगा कि यार अपनी लाइन है नहीं पढ़ने वाली बिल्कुल भी, तो कुछ और करते हैं ट्राई। अब उस ट्राई को करने करने के चक्कर में हम थोड़ा सा इस लाइन में बढ़ रहे थे बारहवीं क्लास से। बारहवीं क्लास से क्या हुआ था, मैं यूट्यूब पे चैनल बना रखा था एक, और थोड़ी बहुत कॉमेडी वगैरह की वीडियोस बना देता था। ग्रुप था मेरा पाँच सात लड़कों का, उसमें मैं अपनी वीडियोस वगैरह बना लेता था, वीडियोस डालता था। चलती तो थी नहीं, लेकिन एक एक्सपीरियंस मिल जाता था थोड़ा सा। पाँच छः वीडियो, पाँच सात वीडियो ऐसा कुछ बनाई, फिर वो लड़कों ने ग्रुप छोड़ दिया, मेरा मन टूट गया। लेकिन फिर भी मैंने कोशिश की, एक और ग्रुप बनाया, वो भी सेम ऐसी दो तीन वीडियो बनाई उन्होंने मेरे साथ में, और वो भी छोड़ गए। फिर उसके बाद में एक और ग्रुप बना, उन्होंने भी दो तीन वीडियो बनाई, सेम वो भी छोड़ गए। फिर उसके बाद मैं थोड़ा सा डिमोटिवेट हो गया था कि सोशल मीडिया पर कुछ नहीं है, अपना इंटरेस्ट नहीं था बिल्कुल भी कि अब कुछ करूँ। तो मैं घर से आ गया जॉब के लिए, मैं गुड़गांव आ गया जॉब के लिए। और यहाँ पे एक कंस्ट्रक्शन साइट चल रही थी, यहाँ पे मैं नौकरी करने लगा। मेरे जो ट्रक आते थे उसमें कंपनी में रोडी डस्ट के ये वो, उनकी एंट्री करनी होती थी मुझे। तो यहाँ भी कोई टाइमिंग नहीं थी अपनी ड्यूटी की, बारह घंटे चौबीस घंटे, कोई टाइमिंग नहीं थी। जब तक ट्रक आएंगे जब तक वहाँ उनके सिग्नेचर करने हैं। अगर सोना भी है तो ट्रक में सो सकते हो, अगर ट्रक नहीं आ रहे हो तो फिर अपने रूम पे जाकर सो सकते हो। तो मैं अपने बैग में एक बोया का माइक रख लाया था कि वहाँ पे कुछ ना कुछ बना लूँ, वो कलाकारी तो थोड़ी सी भीतर थी मेरे। तो एक दिन बारिश का मौसम था और ट्रक आ नहीं रहे थे अपने, मैं ऊपर छत पे चला गया क्योंकि मेरे जो सीनियर थे उनसे मेरी बनती नहीं थी, वे पीने खाने वाले आदमी थे और मैं साधारण सा आदमी।
तो मैं छत पे चला गया, बोया का माइक ले गया अपना और वहाँ पे मैंने कुछ shayari सी लिख रखी थी पहले से ही, वो मैंने रिकॉर्ड कर ली और मैं मैंने स्टेटस पे लगा दी, इंस्टाग्राम पे नया नया रील्स का फीचर्स आया था जब, तो मैंने उस पर अपलोड कर दी और उस पर जैसे मैंने पहली वीडियो अपलोड करी तो उस पर पाँच हज़ार छः व्यूज़ आए। तो मेरे को लगा यार तुझे बहुत लोगों ने देखा, लेकिन वो तो मेरा फर्स्ट टाइम था इंस्टाग्राम पे। मैंने नेक्स्ट वीडियो डाली, उस पर आए मेरे अस्सी व्यूज़, मैं फिर डिमोटिवेट हो गया। लेकिन मुझे लालच कुछ था नहीं इस फील्ड से, तो मैं बनाता रहा बनाता रहा। मेरे गांव से मेरे दोस्त मुझे कॉल करके कह रहे थे कि भाई बहुत अच्छा लिख रहा है, ऐसी बनाओ जा वीडियो। वो मुझे मोटिवेट कर रहे थे मेरे यार दोस्त, तो मैं बनाता रहा यहीं से। फिर उसके बाद में मेरी यहाँ सीनियर सीनियरों से लड़ाई हो गई और वो कहने लगे कि भाई अब तू चला जा, कोई बात नहीं। तो मैंने इक्कीस दिन यहाँ जॉब करी थी और उसके मुझे कुछ पैसे भी नहीं दिए थे उन्होंने। मैं फिर घर चला गया, मेरे पिताजी ने कहा अरे कोई बात नहीं, नौकरी कोई इतनी बड़ी बात ना है, घर रहे अपने आराम से। लेकिन फिर वहाँ भी मुझे मतलब एक इसका पता लगा, ये जो ओपन माइक वगैरह के शो होते हैं, जब तक इतना पता नहीं था, ओपन माइक के शो हो रहे थे दिल्ली में, लेकिन उसकी अपॉर्चुनिटी मेरे को मिली खेकड़ा में, एक नया खुला था दी साइलेंट वर्ड करके। तो मुझे वहाँ पे लड़कों ने बुलाया, खेकड़े की कुछ लड़के थे जानकार थे अपने, उन्होंने बुलाया कि त्यागी जी एक बार यहाँ पे आकर shayari करके देखो। तो मैं वहाँ पे चला गया। अब उन्होंने फर्स्ट टाइम कोई फ़ीस तो ली नहीं थी, लेकिन मैं अच्छा अच्छा लिख के ले गया था। चार दिन तक मैंने लगातार तैयारी करी, दोस्तों को बिठाया और मैं पहली बार माइक पे पहुंचा, मेरा नाम बोला। तो मैं जैसे माइक पे गया, मेरी आंखों में पानी आ रहा था और मेरे पैर कांप रहे थे। तो भैया ऐसा सीन हो गया था बिल्कुल कि मैं बोल नहीं पाऊँगा बिल्कुल भी। लेकिन फिर मैंने सोचा कि मैं अगर तू नहीं बोल रहा तो ये जो चार दिन तक तन्ने अपने दोस्तों को पकाया है अपनी shayari shayari सुना के, ये तुझे रास्ते में पीट भी सकते हैं क्योंकि इनका पूरा हक बन जाएगा पीटने का। तो मैंने हिम्मत सी करी और मैंने अपना पहला जो डायलॉग सा था वो बोल कर लोगों को बताया। तो उसमें <clears throat> थोड़ी सी ताली बजी, लेकिन उतनी नहीं बजी जितनी मैं चाह रहा था। फिर मैंने दूसरा जो दूसरी लाइन थी वो मैंने बोल ली, उसके बाद काफ़ी ताली बजी और जो मेरी आँखों आँखों में जो मेरे पानी आ रहा था वो आँखों का पानी धीरे धीरे समाप्त हो गया, वो खुशी में बदल गया। और बस तब से मेरी shayari वाली जर्नी स्टार्ट होगी। फिर उसके बाद में मैं सोच रहा था कि भाई अब नौकरी कर ली जाए, घर को से कब तक पैसे मांगूंगा इस फील्ड के लिए, क्योंकि वो पैसे लेने लग गए थे तीन सौ रुपये पर वीडियो, पाँच मिनट की वीडियो होती थी। तो मैं नौकरी करने चला गया एक गांव के ही लड़के के साथ में, मुरथल, इसमें स्टील फैक्ट्री में। और वहाँ पे ऐसा सीन था कि बारह घंटे काम करो, शाम को छः सौ रुपये अपने ले लो। तो शरीर से ठीक ठाक हैं, कोई दिक्कत नहीं है लोहा वोहा उठाने में, ये चीज़ करने में, और ना कभी हम शर्म मानते। तो हमने नौकरी करी तीन दिन, और वहाँ नौकरी ऐसी थी वो मज़दूरी से भी बेकार थी। जब जो मिस्त्री के साथ में तसले उठा ले वो भी आदमी बढ़िया, लेकिन उस नौकरी से बेकार नहीं मानता मैं कुछ भी। तो वो तीन दिन करी, मुझे पैसे मिले उसके, एक दिन के उन्होंने काट लिए, वो दिए नहीं लास्ट वाले दिन के, लेकिन दो दिन के उन्होंने दे दिए थे। तो मैं उनसे भी इवेंट करने गया, कभी दिल्ली भी आया पाँच सौ रुपये में इवेंट करके गया। तो मतलब जर्नी ऐसे ही चलती रही चलती रही। फिर वो नौकरी भी मैंने छोड़ दी। वो इस कारण से छोड़ दी थी क्योंकि वो मुझे एक्स्ट्रा काम करने के लिए बोल रहे थे और मैं अपनी वाली मशीन पे काम करने के सिवा कहीं और काम करना चाहता नहीं था। मैं अपनी वाली मशीन का काम पूरा रखता था, तो वो भी छोड़ दी मैंने। फिर उसके बाद में मैंने कुछ भाइयों से बात करी, वो यहाँ रहते थे दिलशाद गार्डन दिल्ली में, तो उन्होंने मुझे एक लैपटॉप वाली दुकान पे लगवा दिया, नौ हज़ार रुपये महीना। अब मैं सुबह को उठ के जाता था दुकान पे, मालिक के आने से पहले वहाँ झाड़ू लगाता था। फिर उसके बाद में मालिक आ जाते थे और मालिक आके मेरे को एड्रेस वगैरह बताते थे, मैं वहाँ लैपटॉप लेने चला जाता था और लैपटॉप लेके आके मैं दुकान पे, फिर वो मुझे मेट्रो कार्ड देते थे कि ले भाई इनको रिपेयर करवा ला। फिर मैं रिपेयर करवाने जाता था उन्हें, जहाँ जहाँ वो बताते थे कि वहाँ चला जाओ, वहाँ चला जाओ, तो मैं फिर आके लैपटॉप उन्हें दे देता था। तो मेरी मेरी जो फर्स्ट वायरल shayari थी वो यहीं से शुरुआत हुई थी उसकी। मैं काम ख़त्म करने के बाद में शाम को दोस्तों के साथ में यहीं पार्क में घूम रहा था और एक मैंने लाइन लिखी थी, वो थी कि पाँच फुट की थी वो, घनी गजब लगा थी सूट काले में। अब इसके आगे की मुझे लाइन नहीं मिल पा रही थी कुछ भी। मैं सोच रहा था कि कुछ प्यार मोहब्बत पे लिखूँ इस पर, लेकिन वो कुछ लाइन आई नहीं मेरे दिमाग में। तो मैं यहाँ डियर पार्क है एक दिलशाद गार्डन में, मैं इसमें घूम रहा था दोस्त के साथ में, तो रास्ते में एक नाला आया। अब नाले से मेरे दिमाग में कुछ चीज़ें आई और मैंने उस shayari को कंप्लीट कर दिया और shayari बना दी। फिर ये कि तो ये मेरी एक वीडियो वायरल हो गई थी, जो मैंने आपको बताई कि पाँच फुट की थी वो, घनी गजब लगे थी सूट काले में, तिरछी तिरछी लखावे थी बैरन आगे ध्यान करनी डैड पड़ी नाले में। तो ये काफ़ी वायरल चली गई थी, मतलब मेरे इंस्टाग्राम से तो वायरल हुई नहीं थी, लेकिन ये हुई थी औरों के इंस्टाग्राम से वायरल, और लोग मेरा फेस जान गए थे। और फेस जानने का मुझे ये एडवांटेज मिला कि मैंने अपनी जो भी आगे की चीज़ें मैंने डाली अपने सोशल मीडिया पे, वो मेरी चल गई। तो उसके बाद में पब्लिक का रिएक्शन ऐसा हो गया कि मेरे गांव में लोग मिलने आने लगे मुझसे, मेरे गांव वालों को लगने लगा कि भाई लड़के ने कुछ कर दिया। और शुरुआत शुरुआत में तो मेरे गांव के लड़कों ने काफ़ी अफवाह फैलाई कि इसके तो फेक फॉलोवर हैं। जब डेली के दस पंद्रह हज़ार बीस हज़ार फॉलोवर डेली बढ़ रहे थे, छः सात दिन में एक लाख फॉलोवर बढ़ जा रहे थे, तो अफवाह फैलानी शुरू करी इसके तो फेक फॉलोवर हैं, ये है वो है। लेकिन जब लोग मिलने आने लगे, उन्हीं के रिश्तेदार मुझसे मिलने आने लगे, उन्हीं के रिश्तेदार उनसे फ़ोन करके पूछने लगे कि sargun tyagi आपके गांव का ही है क्या, तब उनको यकीन हुआ कि भाई बंदे के फेक फॉलोवर तो है नहीं, बंदा कर रहा है जेन्युइन। लेकिन अब भी कुछ ऐसे हैं जो मुझे देखकर जलते हैं। अब मैं बस कह नहीं सकता, वो मेरी पीठ पीछे बुराई भी करते हैं। मैं थोड़ा सा मजबूर इसलिए हूँ कि केस वेस से डरता हूँ थोड़ा सा कि आगे की जर्नी ख़राब ना हो जाए, वरना जी तो ऐसा करे कि बस खून ही कर दूँ। <laughs> तो छोड़ते हैं इस चीज़ को तो खैर जो जलते हैं उनसे तो क्या ही कर सकते हैं। बाकी अपनी लाइफ में ऐसे भी किस्से रहे थोड़े फ़नी वनी से। मैं शहर में आने से थोड़ा सा कतराता था शुरू में, क्योंकि एक घटना मेरे साथ ऐसी हुई थी। मेरा एक फ़ोन था रेडमी फोर ए, वो मैंने नया लिया था, वो घर को ने दिवाया था पहला फ़ोन मेरा, तो मैंने वो लिया था नया। अब मैं उसे लेके मतलब घर चला गया, फिर मैंने एक साल वो चलाया, दो साल चलाया, फिर वो हो गया ख़राब। तो मैं आ गया सर्विस सेंटर पे लेके। अब सर्विस सेंटर पे लेके आ गया तो मुझे कुछ पता नहीं कि सर्विस सेंटर पे क्या करना होगा। अब मैं आके बैठ गया सर्विस सेंटर पे। मैं सबसे पहले आया क्योंकि इतना काम तो था नहीं कुछ, मैं ठाली आदमी घर से चला बस इस काम के लिए कि फ़ोन ठीक करवा के लाना। मैं सर्विस सेंटर पे आ गया। सर्विस सेंटर पे आने के बाद में मैं बैठ गया। अब वहाँ पे जो भी आ रहा है फ़ोन ठीक करवा के जा रहा है या अपने पुराने फ़ोन वापस लेके जा रहा है जो जमा करे हुए थे। अब मैं ये सोच रहा कि यार तू सबसे पहला आया और तेरा काम नहीं हो रहा है, ऐसा क्या मामला है। तो हमसे बहुत बड़ी गलती हुई, एक लड़का आके बैठा, उसने बोला, मैंने कहा भाई तुमने नंबर ना लिया गया। मैं नंबर भी लेना पड़ा। मैंने कहा हाँ भाई ये जो थमले पे एक वो लग रहा टैब, तो इस पे कहा आपको नंबर भरना पड़ेगा अपना, फिर तुम्हें टोकन नंबर मिल जाएगा। मैं कहा यार हम ही पागल है। तो मैं फिर उस पर से टोकन लिया मैंने, बाईसवां मेरा नंबर आया, वो बाईसवां नंबर मेरा शाम तक आया। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि कल आना, कल आना। मैं फिर अगले दिन आया, जीएसटी वगैरह के नंबर उस पर बिल पे नहीं चढ़े हुए थे तो उन्हें लगवा के लेकर आया। फिर अगले दिन आया, अगले दिन उन्होंने मुझे पैसों में मतलब सारी चीज़ें ठीक हुई, तो वो चीज़ें ठीक होगी। मैंने गलती करी नहीं फिर वो वाली के मैंने नंबर ना लिया और मेरा नंबर लेट आया, वो गलती तो करी नहीं। फिर मैं जो अपना चलने लगा और मेरा मेट्रो का सीन ऐसा था, मेरा याद नहीं रहता था कुछ भी कि मैं कहाँ जा रहा हूँ, कैसे जा रहा हूँ। अगर किसी मेट्रो से मैं एक स्टेशन आगे चला गया तो मैं नीचे उतर के फिर वापसी ऑटो से आता था। ये नहीं कि मैं दूसरी मेट्रो में बैठ के वापसी हो जाऊँ, इतना भी ज्ञान नहीं था मुझे शहर का। तो मैं वहाँ से मेट्रो में बैठा दिलशाद गार्डन से, और मैडम बैठी थी उसमें एक ऑफिस में। मैं उनसे बोलने लगा कि मैडम मेरे को वहाँ जाना शामली, शामली का टिकट दे दो। अब बोलना तो था सादरा, लेकिन सह से सादरा सह से शामली, मेरा दिमाग हो रहा था थोड़ा सा गर्मी में ऐसे ही। तो उन्होंने जो वो माइक सा जो होता उनके सामने जो अनाउंसमेंट वाला माइक होता, उसमें और बोल दी वो बात। अब सब मेरी तरफ को लखा रहे कि शामली का तो कोई रूट ही नहीं पड़ता मेट्रो का। अब इतनी बेइज्जती महसूस हुई मुझे वहाँ पे। तो काफ़ी कुछ सीखा हूँ मैं मतलब अपनी बेइज्जतियों से। लेकिन ये है कि हाँ जो करना है वो करना है, हार नहीं माननी बस बिल्कुल भी जीवन में।
तो ऐसे करते रहे, बहुत किस्से हैं अपने बचपन के भी, बचपन में कैसे घूमते थे। और कुछ टैटुओं का शौक़ है मुझे, जैसे कि ये मैंने टैटू बनवाया था, पहला दिल्ली में बनवाया था ये, और ये भोलेनाथ का टैटू है, ये त्रिशूल है, इसमें हाथ है, डमरू है। तो मैं भोलेनाथ जी को बहुत मानता हूँ, तो मैं जाता भी रहता हूँ मतलब हरिद्वार ऋषिकेश अधिकतर। जब भी मन सा उदास होता है तो मैं हरिद्वार ऋषिकेश चला जाता हूँ, सबसे ज़्यादा सुकून मिलता है वहाँ पे। फिर उसके बाद में मुझे एक टैटू और बनवाना था। अब सब बनवाते हैं, किसी अपने आइडल को मान लेते हैं, सब सबकी अपनी अपनी सोच है, लेकिन मेरे जो आइडल हैं वो मेरे दादाजी हैं। ये रे, ये इनका मैंने टैटू बनवाया और काफ़ी आर्टिस्ट ढूंढे मैंने, लेकिन एक आर्टिस्ट से ये बन पाया। बाकी ने कहा कह दिया था कि डिटेलिंग नहीं आएगी, ये वो फ़ोटो छोटा है, फ़ोटो फट रहा है। तो ये मैंने फ़ोटो बनवाया, मतलब दादाजी से अलग ही प्रकार का लगाव था। उन्होंने इतनी बातें सिखाई कि बेटे किसी का बुरा नहीं करना, अपनी ज़मीन नहीं बेचनी, कमा के खाना, अपने घर पे आए हुए का आदर करना, बहुत सारी चीज़ें सीखी और उन्हीं चीज़ों पे मैं मतलब उन्हीं रास्तों पे चल रहा हूँ। तो कहीं ना कहीं खुशी मिलती है कि हाँ भाई मैं दादाजी का आदर्शों पे चल रहा हूँ। तो बहुत ज़रूरी है, मतलब अपने बुज़ुर्गों की बातें बहुत ज़रूरी हैं। और इस जर्नी में मुझे ताने मिले बहुत, रिश्तेदारों के, कुछ रिश्तेदारों ने ताने दिए कि क्या करेगा ये आपका लड़का, कुछ दोस्तों ने ताने दिए, कुछ गांव वालों ने ताने दिए, लेकिन अपना थोड़ा सा हिसाब अलग रहा, हमने किसी की सुनी नहीं, क्योंकि हम कुछ करना चाहते थे और वो उनकी सोच से बाहर था। तो मैं या तो ये समझता हूँ कि या तो जीरो बन जाओ या फिर हीरो बन जाओ, ये बीच वाली कैटेगरी मत रखो बिल्कुल भी कि भाई बीच में लटक रहे हैं, ना इधर जा रहे ना उधर जा रहे। मेहनत करके मैं जीरो बनना बेहतर समझता हूँ, लेकिन ऐसे शांत बैठना सही नहीं समझता, क्योंकि पढ़ाई अपने बस की बात थी नहीं। तो मैं बस लगा रहा इन चीज़ों में, ऐसे ही अपने वायरल हो गए। और असली मेहनत तो अब है, अब देखते हैं क्या क्या होगा। तो भाइयों मैं तो कहता हूँ कि ऐसे ही मेहनत करते रहो, एक ना एक दिन कुछ ना कुछ बनी जाओगे। किसी भी फील्ड में आप मेहनत कर सकते हो, लेकिन समय देना होगा और आपका विश्वास हो उस काम के प्रति। बाकी लोग आपसे क्या एक्सपेक्ट करते हैं वो ज़रूरी नहीं है, आप क्या चाहते हो वो ज़रूरी है। तो फैमिली, रिश्तेदार, इन सब की थोड़ी सी बात साइड में रख के अपनी भी सुनना और कार्य को करते रहना। और हाँ जी, धन्यवाद करना चाहूँगा josh Talks ने जो मुझे प्लेटफॉर्म दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। राम राम।